ग्रामेर प्रिष्ठ भूमी के सभी दर्शुकों का ग्रामेर ब्लाइडिंग में स्वागत है पेश इस सप्ताहा की मुख्य खबरे गाउंपाई की लाइबरेरी में पढ़ने वाले युवाओं को अपने बुष्य की चिंता के साथ साथ है लाइबरेरी की विवरस्था की चिंता बता दें कि दो साल के बाद भी बिजली पानी और स्पाई जैसी मुल भूल विवरस्थाओं का नहीं हो पाया है अभी तक कोई समाधान गाउपाई के संदीब धूल का चैन प्रो कबड़ी लीग में अभी शेख बच्चन की टीम जैपूर पिंग पैंथर में हुआ है संदीब धूल लगातार तीन सीजन से जैपूर की टीम में ही एक बेस्ट ट्रेडर के रूप में खेल रहे है प्रो कबड़ी लीग में गाउं से अभी और खिलाडियों के चैन होने की भी उमीद है प्रो कबड़ी में सेंक्डों खिलाडी स्टेट और नेशनल लेवल पर खेल कर अपना और गाउं का नाम रोशन कर चुके हैं गाउं के सभी सरकारी स्कूलों में हुई पेरेंट्स टीचर मीटें पीटीम के तहट गाउं के सभी सरकारी स्कूलों में अविभावकों को बलाया गया मता पिता ने बच्चों की पढ़ाई को लेकर की अध्यापकों से बादचित इस दिन बच्चों की पढ़ाई को लेकर आ रही दिखतों पर माता पिता और अध्यापकों ने विचार साजा किये बता दें कि लागडाउन के बाद सुपह 9 से और 12 वजे तक ही स्कूल खोलने की सिर्कारदोरा इजाज़त दी गई है रभी बार को गाउं पाई के रामलेला मैदान में स्रोमंगल कामना ट्रस्ट के स्थापना दिवस और मेजर ध्यान चंद के जनम दिवस के उप्लक्ष्ट में लगाया गया इस रगदान काम में 125 यूनिट रगदान इकठा किया गया युवाओं में वी से सुथ सारा और रगदान महादान का संदेश दिया ट्रस्ट समय समया पर रगदान सिवर का आयोजन करवाता रहता है पेरा साल की दिव्या रादी कर रही है बैंक में अनपड़ और बुजर्गों की साहिदा पेरा वरश्य गाउं पाई की वेटी दिव्या दूसरे बच्चों और युवाओं के लिए है प्रेड़ना का स्त्रोथ दिव्या अपना ज्यादर दर्शन में पढ़ाई और उसके बाद कबड़ी खेलने में व्यातीत करती हैं पेर बाद वो अपना खाली समया सिव्याई बैंक में बुजर्गों और अनपड़ लोगों के सहयों के लिए व्यातीत करती हैं पता दें कि बेंकों की आजकल लंबे-लंबी कतारों में अंपड़ और बुजोरुग लोग जानकारी के अभाव में बहुत परेचानर रहती है। बैंक में ऐसे अनपड़ और बज़ूर्ग लोग जो प्रेशन रहते हैं अपने कारियों को लेकर उनके सहयों के लिए सदा उपस्तित रहती है ये बेटी दिवियारानी दिवियारानी नाइन्थ क्लास में पढ़ती है और इनका चैन नवेदा विजाले के लिए हुआ है ऐसे बच्चे दूसरे बच्चों के लिए प्रेणा का स्थ्रोथ किसान अदोरन के नो महीने पुरे होने पर यूपी के मुझफर नगर में होगी महापल जायर हर्यानों के सभी गाउं से जाएंगे किसान सुनी गाउं किसानों की है अपी किसान भायो सबी गाउं में तै त्यारी है सब की मुझफर नगर में यूपी के अंदर बड़ी पंचायत है सारा इंदुस्तान की और सारा हंदुस्तान में तै किसान मज़ूर और पंचात अरा रूप में सबी भाई ओठाए जाएंगे और बहुत शांती पिरिए इस देश ने जू दिखाऊंगे भाय कि शान मज़ूर इंदुस्तान का मुझो फर नगर में और पूरी रेली होएगी और बड़ी शांती से चलिओ और शांती से रहीो एक देश का न्यूद ख्याना भाइक शान मज़ूर छोटात कांदार ग्रीब आदमी सभी कठ्था होगा, राजदा निन न्यूबेरा पेठ जेगा भाइक, सभी चंता तंग है और इन के लिए भाइक कुछ काले कानुन वापिश करने चाहिए और जो मांग है इस जंता की उस जो मांग पर उतरना चाहिए, वाए शर्षकीति राखांगे और हम प्राइबेर देश नहीं होन जांगे सभी से आजोड के बिंटी है, सरकार बख़डाई होई है, इस अंदोलन को तोड़ना चाहँ है, तोड़न पर है रही है, आप श्यंती बनाए राखियो, श्यंती से लड़ाई जित्ता आंगे, आपने इसे अंदोलन में बहुत कुछ खोई लिया, ससक अलग बक तो किसान ख खराब कलना चाहँ है, इसना खराब ना उन दियो, जैसे करांता शुरू में चल ले थे, अंदोलन में शातन ब्यान खाटर खड़े थे, खसम खाई थी, उसो खसम पर खरे, उत्रो किसी की बकाई मैंना आओ, सबसा जोड के याई बिंती है, ठंडे ना पड़ो चाहँ है, यह तो करा रहाता है, तुरे नहीं होंदे, जो रहाता है, तुर्गे एर एक पंचायत में आठ थाए दिया, और आठ थाए के कासम खाई ली, फेर इसन दोलन नियू का नियू बनाय का राखो, कसम खाय का पुठे निया ठेकर दे, कुए की मनत्पा खड़ा करके, तकानी द देकर दे, इसने पूरे नियू के नियू के नियू खरे, उतरो, तुर्गे अंदर महां पंचायत हो रही है, बहुत बड़ी, सभी किसान उस पंचायत में भाग लें, बढ़ चड़ का भाग लें, और अपरात अपनी नाम चाहिए, श्यंती पर यह जो पंचायत का रूप ह कर रखें उसने, और सबी का काम है, यह कल्ला का काम नहीं है, सारे इसमें परदहान है, सारे इसमें सिवाधार है, सबी आप अपनी जुमेवारी परे चलिए, श्यंती परिये चलिए, रहमे जाम लाग जै लैंड़ बनाय का रखिए, अपरात अपरी नाम चाहिए, मेरा सभ ताकि बुलेटिन समझ आए, अगले हफ़ते सी मिलेंगे नई न्यूस के साथ, तब तक के लिए नमश्कार